अग्यों हेलो आप फ्रैंस पर पहुत खुराब है जिस वज़े से मुझे पिक पॉज का घर चुड़ना पड़ा और मुझे वो लोग आरें नहीं दे रहे दे जिस वज़े से मुझे सलमान जी के साथ ऐसे बीवेवियर करना पड़ा सल्मान जी ने मुझे बोला कि आप घर रुको लेकिन मैं नहीं चाहती थी उस घर में रुकना में तब पर सच में बहुत कराब है अगर में तब ठीक होती तो मैं रुक भी जाती उस घर में बट मुझे डॉक्टर्स फसिलिटी नहीं मिल रही थी मुझे बिग बॉस जो खाना दे रहे थे वो उन्होंने फिर बंद कर दिया उन्होंने स्पेशल बोला कि प्रयांका को अब अनू मती नहीं है बाहर से खाना खाने की तो मेरी लाइफ में मेरी मेरी मुझसे ज़्यादे इंपॉर्टन कुछ भी नहीं है और मैंने उनको सीक्रेट रूम में भी बोला था कि सर मुझे इस घर में दुबारा नहीं जाना है मैंने सलमान सर को भी बोला था सर मैंने यह चीज पहले सौ बार दो रही है कि मुझे मेरे घर जाने दो तो मुझे मेरे घर जाने दो and उन्होंने मुझे जाने नहीं दिया जिस वज़े से मुझे यह सब करना पड़ा और जैसे मैंने सलमान सर को बोला that I wanna go home उन्होंने का कि तुम हिम्मत वाली लड़की हो तुमको हिम्मत दिखानी चाहिए तुम entertain करो लोगों को बट मेरे हिसाब से मैंने जो किया ठीक किया और अगर किसी को लगता है गलत किया तो I don't know क्योंकि अगर सलमान में पर पस और कोई option नहीं बचा था क्योंकि एविक्ट करके भी यह लोग मुझे वापस घर में भीज रहे थे और मेरा एक्षिन सब फर्जी था पता नहीं क्यों मुझे बार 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 यह घर के अंदर जाने पर मजबूर कर रहे थे यह सब चीजे मैं अभी जाके मीडिया से बात करूंगी बार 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 आपको घर में बेजा जा रहा है वेक्ट रोने के बाद भी अब क्या करोगे अब बोजब दिखाएंगे मेरी रिपोर्ट दिखाएंगे अंदर घर के अंदर सिर्फ आपका ब्लेड प्रेशर चेक हो रहा था आपको और कोई ढंका डॉक्टर नहीं दे रहे थे बिक बॉस यह बोल रहे थे लुनावला होने की वज़े से आपको डॉक्टर अभी नहीं वेट करो वेट करो मैंने तो मनु पंजाबी की देवाईयां खाके भी दो दिन निकाले हैं बट मेरी तब्यस सच में खराब थी इस वज निकलने के लिए यहां तो कुछ तोड़ फोर करनी थी या मुझे कुछ कहना था वह लोग नहीं निकालते मुझे ऐसे उस घर से निकलना मेरा एक टार्गेट हो गया था कि मुझे निकलना है जो भी हो जाए और बेश थी बत्तम इजी I don't care अगर उसने करना है उसने एड़िट करना है सब कुछ पहले हफते में भी उन्होंने यही किया था सब कुछ एड़िट किया था और सलमान सर क्या कर कहती है कि उन्होंने किक आउट किया तो उनको शयाद पत्त उन्होंने नहीं दिखाया होगा कि मैंने उनको बोला था कि सर प्लीज लेट मी गो, I wanna go home I wanna go home बिग बॉस, I wanna go home, let me go home तो it's good if my end is well मुझे घर आना था मैं आ गई अब चाहे जो मर्जी बोले, मीडिया बोले क्या बोले, I don't care क्योंकि मैं सेलब नहीं हूँ, जो सेलब है वो अंदर बैठे है, सो सारा एरेट होता है, शो अच्छा है, ठीक है, जो वो दिखाना चाहते हैं, वो दिखा देते हैं, इनको लोगों की मर्जी है बट आम नट पार अफ इस गेम अनिमोर और मैंने बहुत बड़ी जर्नी, जब सल्मान और सल्मान सान उसलिए भी मैंसे गुस्त हो है, क्योंकि उनका बड़े था उन लोगों का सर्प्राइब्स एक डांस था मेरे में हिमत नहीं थी डांस वांस करने की मैंने सर को बोला, मुझसे नहीं होगा तो उनने बोला, घर का हर सदस्य सयोग करेगा मैंने बोल दिया कि मैं इस घर की सदस्य नहीं हो प्लीज लेट मी गो तो मेरी साब से मैंने जोग किया, शायद ठीक किया अगर मुझे मरना नहीं था उस घर में कहते हैं न आपकी जिंदगी आपके लिए बहुत इंपरेंट होती है और मेरी जिंदगी मेरे लिए बहुत जादे इंपरेंट है उसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़ेगा I'll protect myself और I guess I've never it's been four weeks I've been I was very good to everyone but in the end I had to do it to make myself better and to come back home कल भी वो लोग मेरी टिकेट नहीं टिकेट नहीं दे रहे थे दुपैर तक शाम तक कि नहीं आप रुको आप सोचो आप डिसीजन लो बट जब मैंने डिसीजन ले लिया I say I wanna leave right now तो मैं फिर उस घर में दुबारा भी नहीं लेए और by the way Rabi is a cup that's why my husband is always with me जिस औरत के साथ उसका पती होते इसलिए उसको दुनिया की परवा नहीं होती तो जो मुझे जानते है उसको पता है मैंने यह सब क्यों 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 होगा जो मुझे जानते ही नहीं उसको मैं क्या सिफाई दूँ और अपनी जिन्दगी दाफ पर नहीं लगा सकती किसी के लिए भी मुझे मेरी जिन्दगी हर उस जिन्दगी से बहतर लगती है जो मेरे पास है